Hello friends, रादे रादे 1959, आज बात करेंगे struggle быть plant की इनको हम propagate करेंगे बिना Cocopite के Cocopite के हमें कोई ज़रूथ नहीं है, उसके बिना भी हम इन plants को आसानी से लगा सकते हैं और इनकी में दो méthode आपको दिखाओंगी propagation के, एक कटिंग से और एक पती से दूसरी चीज इनकी केयर आप कैसे कर सकते हैं वो सारी चीजें डिटेल में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को जादा से जादा लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और कॉमेंट करके जरूर बताईएगा अगर आप पोदे इस तरीके से लगाते हैं या लगा चुके हैं या लगाना चाहते हैं तो आप जरूर बताईएगा कि आपका रिजल्ट इसका कैसा रहा तो देखें मैंने इसको broken pot में लगाया हुआ है broken pot जो है वो पानी तो हमें ज्यादा नहीं रखना है और इसमें चोटे चोटे baby plant भी ग्रोव हुए है ये mother plant है मेरे mature plant से ही हमें पत्तियां लेनी है ये दूसरा पोदा है आप देख रहे हैं तो mature plant से पत्ति लेने से पहले बात करते हैं उसके गमले की तो देखें ये जो गमला मैंने लिया है ये एक टोकरी है जिसका उपर से diameter जो है चोड़ा है गहरा नहीं है ज्यादा गहरा पोट हमें नह नहीं लेना है ये आपको 15-20 रुपे में इस तरीके की बास्किट मिल जाएगी फिर बात करते हैं मिट्टी की ये है ग्रे कलर की जो सेंड आती है जो construction सेंड हम यूज करते हैं वह वाली garden soil और cow dung compost आप इसकी जिए वर्मी compost भी ले सकते हैं अगर आपके पास है लेकिन cow dung compost जो है वो असानी से मिल जाता है और इसको आपको करना क्या है तो ये तीन चीज हमें लेनी है कोको पीट की कोई जवरुथ हमें इसके अंदर नहीं पड़ेगी इस तरीके का अगर आप मिस्रण रखेंगे तो आपका पोदा कभी खराब भी नहीं होगा चौती जो चीज है यह हल्दी, फंजी साइट पोड़र हमने नहीं लिया है, एक चमच हल्दी ली है और इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है, इसके अंदर डाल के, मिक्स इसलिए करना है कि कहीं पे खाट जादा रह जाए, कहीं पे रेत वो नहीं रहना है, अच्छे से मिला लेना है सबको, अगर कोई बजरी वगेरा है, या फिर इसमें कोई मोटा मिटी का डला रह जाता है, उसको निकाल दीजिए, और अच्छे से मिलाने के बाद में देखे, यह हमारी एक सोफ्ट मिटी जो है वो तयार हो गई है, जिसमें जड़े जो है आसानी से चलेंगी, इसके अंदर मैं क पतियों का प्रोगेशन कर रहे हैं, उसमें अगर बारिज का पानी लगेगा तो हमारी जो पतियां है वो खराब हो जाएंगे और पोदे हमारे नहीं बन पाएंगे, अच्छे से ग्रोर नहीं हो पाएंगे, तो बास्किट में हमें मिटी को भर लेना है, और भरना कितना है, तो देखिए मैंने कितना इसको भराएं, उपर से थोड़ा सा खाली छोड़ा हुआ है, पहले इसको set कर लीजिये, और मैने खाली कितना खोड़ा है, मुस्किल से आदा इंच से थोड़ा सा जादा है, एक इंच भी नहीं है, क्योंकि इसमें पानी हमें नहीं भरना है जाद तो पतियां हल्क अश्य कैम ट्वीष करेंगे तो पतिaten से निकल जाती यह लेकिन थोड़ा सा प्लांट को हाथ का सहरा देता की विसे पोदा नहीं खळे और आपको पतृयां निकल लेनी तो पति से कालना है यह बहुत अब उसक जो हैं सारी पतियां नहीं निकाल सकते और पतियों का ये धियान रखना है कि चारो तरफ से निकालना है ऐसा नहीं है कि एक ही साइड से आप निकालते जाएं तो पोदे की जो शेप है वो खराब हो जाएगी आपको चारो तरफ से इस तरीके से पतियां निकाल लेनी हैं जो मैच्यो तो इसी का पोधा है लेकिन ये लेगी हो चुका है मैच्योर प्लांट हो गया है अब इसको हमें करना क्या है इसकी यहां से पत्यों को मैं निकाल लूँगी जो बड़ी पत्या नीचे की साइड है उनको भी ट्विस्ट करके इसे निकाल लेना आप उपर का पोदा हमारा बच जाएगा ये पोदा खराब नहीं हुआ है अभी भी हमारे काफी काम का है और इससे हम कुछ और भी तयार करेंगे तो देखिए ये इसकी पत्तियां भी मैंने निकाल ली है अब इसको भी एक साइड रख देते हैं अब ये है थर्डवन जो मैं पोदे दिखा रही हूँ फ्रेंड ये डेली एंसी आर में जो हैं काफी अच्छे से चलेंगे गर्मी के मौसम में भी ये खराब नहीं होंगे काफी हाड़ी प्लांट है उन्ही पोदों को मैं आपको दिखा रही हूँ जो गर्मी में यहाँ पे खराब नहीं होंगे तो देखिए ये पत्ती गिर गई थी इसमें नया पोदा शुरू भी हो गया है और अभी मैंने ये पत्तियां इसकी भी निकाल ली हैं मैच्योर हैं सारी थोड़ा सा हाथ लगाते ही ये देखिए इस तरीके से तूड़ जाती है क्योंकि ये मैच्योर हो चुकी है और इस तरीके से ट्विस्ट करेंगे तो आसानी से निकल जाएंगी तो मैंने ये तीन पोदों की पत्तियां निकाली है एक स्टोन प्लांट भी आता है उसमें भी पत्ति से प्रोपोगेशन हो जबता है काफी सारे से पोदे हैं जो पत्ति से आसानी से ग्रो हो जाएंगे तो इन्हें रखने का जो तरीका है जिस सेप का भी आपका पोट है उसके आप किनारे किनारे से रखना सुरू कर दीजिए चाहिए वो ओवल सेप है या आपका स्कायर सेप का पोट है या फिर राउंड सेप का है आपको किनारे किनारे से ऐसे रखते हुए जाना है मिट्टी में पत्तियों को नहीं दबाना सिर्फ मिट्टी के उपर रखना है अगर आपने पत्तियों को मिठी के अंदर दबा दिया तो नया पोधा बनने में टाइम लगेगा और पत्ति खराब भी हो सकती है तो इस चीज का ध्यान जरूर रखिएगा दूसरी चीज मैं बात आदो हमको फर्टिलाइजर इन पोधों को ज़्यादा फर्टिलाइजर की जरूरत नहीं होती है छे महीने में एक बार आप इसमें लिक्विड फर्टिलाइजर डाल सकते हैं आप जो ओनियन पील का हम फर्टिलाइजर मनाते हैं प्याज के छिलके का व जो चोटे वाली पतियां, वो मैं आगे की साइड, इसमें देखे, अंदर की साइड इस तरीके से लगा दूगी, इसमें क्या होगा, जब पोधा निकलना शुरू होगा, तो ये पतियां आपने आप ही सूख जाएंगी, और पोधा पतियों को छोड़ देगा इसमें हमारे प्लांट को जो है स्पेस में मिल जाएगा और पोधे आसानी से ग्रो हो जाएगे एक चीज़ ध्यान रखनी है कि इसे कहीं भी ऐसी जगें ना रखे जादा इसमें पानी डल जाए इस चीज़ का ध्यान रखना है जादा पानी इसके अंदर नहीं डालना है नहीं तो आपकी जो पतियां हैं ये खराब हो जाएंगी तो ये मैंने सारी सेट कर दी हैं इस तरीके से अब सिर्फ मैं इसको स्प्रे से पानी दूँगी अगर आप प्रेशर से पानी डालेंगे तो सब पतियां बिख़ड जाएंगी इस प्रे बोटल से ही आप पानी डालें ऐसे चिड़काव करें एक बार चिड़काव करने के बाद में आठ दिन तक मैं कोई पानी नहीं डालूँगी क्योंकि पत्तियों में काफी सारा पानी होता है उसी से पोधा तयार होना सुरू हो जाता है आठ दिन के बाद देखूंगी कि भई इसमें पानी की जरूरत है या नहीं है अगर जादर ड्राइ लग रहा है तो हलका सा स्प्रे कर दूँगी otherwise मैं इसको ऐसे ही रहने दूँगी क्योंकि अभी सर्दियों का मोसम सुरू हो गया है तो नमी बनी रहती है और पत्तियां ड्राइ नहीं होती है अगर आपने इसको धूप में रख दिया तो पत्तियों का पानी सूख जाएगा और आपके पोदे तयार नहीं हो पाएंगे तो इसे शेमी शेड में रखना है जहां पे खुली धूप इस पे ना पड़े सिर्फ इस पे रोशनी रहे फिर मैंने लिये हैं ये ग्लास इनका कारण है कि मेरे पास छोटे पोट नहीं थे मैंने ये ग्लास ले लिए थे प्लास्टिक वाले और इसी में मैं अपने पोदे तयार करती हूँ सैनिटाइजर ले लेना है अपने चाकू, बलेड जिससे भी आपको कटिंग करना है उसको अच्छे से सैनिटाइज कर लेना है कटर आपके पास नहीं है, आप चाकू ले लीजे ये मैंने पोधा ले लिया, आपको दिखाया था लेगी हो चुका है, इसको मैं क्या करूँगी उपर से इस तरीके से कटिंग कर लूँगी ये मत सोचिएगा कि मैं इसके साथ में बेरहमी कर रही हूँ, नहीं इसके जो आसपास है, नए पोधे निकल आएंगे यहां से, और इसके चारो तरफ नए प्लांट ग्रो होंगे कोई फंजिसाइड लगाने के जो रोज इसके उपर नहीं है, मैं अपने जितने पोधे बनाती हूँ, ऐसे ही बनाती हूँ और कोई दिक्कत इसमें फंगस वाली नहीं आएगी क्योंकि हमने अपने कटर को सेनिटाइज कर लिया था और इसकी एक पत्ती अभी भी बड़ी सारी है इसको मैं निकाल लेती हूँ, इसको भी उसी पोट में रख दूँगी तो देखें, इसको मैंने इसमें सेट कर दिया है अब क्या करना है? इस डंडी को इसमें अंदर इस तरीके से मिट्टी में लगा देना है जो मेडिया मैंने उसमें ग्रॉइंग में बनाया था पत्तियों के लिए उसी में मैंने इस cutting को लगाया है और कोई अलग से कुछ भी नहीं mix किया है अब दूसरा पोधा मैंने लिया और इसको भी मैं यहां से cut कर लूगी काटने का तरीका असान है क्योंकि इनकी जो branch है वो काफी soft होती है और cutting से थोड़ा हमारा बड़ा पोधा तयार हो जाता है पतियों से propagate होने में थोड़ा समय लगेगा लेकिन cutting से देखे हमारे पास में एक पोधा तयार हो गया थोड़ा बड़ा तो cutting से फाइदा यह है कि जल्दी से पोधा हमें मिल जाता है अगर किसी के पास आपको cutting मिलती है आप उनसे ले लीजिए फ्रेंड इस तरीके से आप cutting अगर लगाएंगे तो आपकी cutting कभी भी खराब नहीं होगी मिट्टी का ध्यान रखना है पानी का ध्यान रखना है सगुलेंट प्लांट के अंदर ये दो चीजें जरूरी हैं जिनका आपको काफी ध्यान रखना है जादा पानी होते ही आपका सगुलेंट प्लांट खराब हो जाएगा क्योंकि पानी इनकी स्टैम में भी और पत्तियों में भी भरा होता है और पानी का ही दिक्कत होती है कि ज़्यादा पानी देने से गल जाते हैं और बाकी जो पोदे मैंने कटिंग किये यहां से नए पोदे इसमें निकल आएंगे तभी पोदे मेरे तयार हो गए हैं तो ये सबसे आसान मेथड है कटिंग से लगाने का और पती से लगाने का दोनों चीजे मैंने आपको दिखा दी है पर्टिलाइजर मैंने आपको बता दिया है मिट्टी कैसे बनानी है वो बता दी है अगर आपको ये जानकरी फ्रेंट्स पसंद आई हो तो प्लीज जरूर इसे वीडियो को लाइक करें और देखें मैंने ग्लास के अंदर भी पानी इसी तरीके से डाला है और इसमें भी मैं 8 दिन के बाद ही पानी डालूँगी ज्यादा पानी ना कटिंग में डालना है ना ही पत्तियों में डालना है इन टिप्स का आपको हमेशा ध्यान रखना है ग्रो होने के बाद भी पानी का ध्यान रखेंगे तो आपके प्लांट कभी खराब नहीं होंगे सेकुलेंट प्लांट को आप एक साइड ही रखिए सब पोदों में मिक्स मत करिए तो चलिए इन मिलते हैं अगली वीडियो में राधे राधे